हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम and welcome to my YouTube family. कैसे हैं आप सब? होपफुली आप सब ठीक होंगे, हम भी सब ठीक हैं। अल्लाह पाक हम सबको ठीक रखे। तो वीडियो का स्टार्ट करते हैं जी, और ये मॉर्निंग का टाइम है तो देख लें कितना सुकून है, सन्नाटा है बिल्कुल, क्योंकि अभी कुछ लोग सो रहे हैं, कुछ ऑफिस वगैरह में चले गए हैं। तो कबूतर जो है ना आ गए इधर, और इनको पता है कि नाश्ता जो है ना रेडी होने लगा है, तो ये इधर आ गए अपनी जगह पे। तो वेदर जो है ना माशाल्लाह से आज बहुत अच्छा है, धूप जो है ना आजकल जो है ना काफ़ी अच्छी निकलती है, तो सर्दी है नॉर्मल सी है, इतनी ज़्यादा नहीं है। तो बच्चे चले गए थे नाश्ता वगैरह करके स्कूल, और अब इन हस्बैंड ने जाना था और उनके लिए मैं बना रही थी इधर। तो टोस्ट मैंने रखे हैं टोस्टर में गर्म होने के लिए, साथ में अपने लिए बगोट जो है ना थोड़ा सा घी लगा के उसको गर्म कर लूँगी। तो इस तरह आप घी लगा के गर्म करके खाएं ना, इस तरह सेक के पैन में, तो इतना मज़ा आता है ना, आप चाय के साथ खा लें, आपको किसी ऑमलेट की किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो टोस्ट जो गर्म हो गए, साथ मैंने चाय भी बना ली है, अंडे मैंने बॉयल किए थे साथ। और अब जो है अब हम अपना जो है ना नाश्ता जो है ना इंजॉय करेंगे। तो आज ना मुझे बड़े काम नज़र आ रहे हैं, क्योंकि कल और परसों मैंने दो दिन ना इतने ज़्यादा कपड़े धोए हैं ना, सारी मैंने बेड शीट्स धोई हैं और रज़ाइयों के कवर वगैरह सारे उतार के, तो इतने ज़्यादा जो कपड़े हैं ना जमा हो गए, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही कि एक दिन में तो खैर मैं नहीं करूँगी, क्योंकि एक ही दिन में अगर करूँ ना सारा काम तो टांगें जो है ना बस हो जाती है, फिर किचन का कोई दूसरा <laughs> काम नहीं कर सकते। तो ये है कि बारी बारी थोड़े थोड़े कर लें, यही है कि ज़्यादा अगर जमा हो जाएं तो फिर इसी तरह करने पड़ते हैं, अगर थोड़े हों तो चलो वो तो एक दिन में हो ही जाते हैं। तो मुझे ना बच्चे आज ना फरमाइश करके चले गए हैं कि मामा हमारे लिए ना आपने फ्रूट पुडिंग बनानी है, तो पुडिंग घर पे नहीं थी, तो नाश्ता मैं सोच रही हूँ कि करके ना मैं चली जाऊँ तो पुडिंग लेके आऊँ, तो मुझे सिर्फ यही लेने के लिए जाना पड़ेगा। और मेरा दिल भी नहीं कर रहा था आज कि मैं ना ही जाऊँ तो रहूँ घर पे आराम से। तो फिर मैंने सोचा कि चलें बच्चों की फरमाइश जो है ना सबसे पहले। तो नाश्ता वगैरह हमने किया है। नाश्ता करने के बाद ये चले गए थे काम, अपने काम पर, और मैं आ गई हूँ बाहर। तो मुझे नेतो मार्केट में ही आना था और मैंने और कुछ तो लेना नहीं था ख़ास, तो मुझे पुडिंग चाहिए थी। मैंने कहा चलें आप भी मेरे साथ देखें सारा <laughs> कुछ। तो प्लांट एरिया में मैं आ गई थी। ये ना आई थिंक शलजम कुछ लगाए हैं इस तरह, ये ये छोटे गमले में, तो मुझे बताना कमेंट्स में ज़रूर अगर किसी को पता है कि क्या है ये। तो बड़े प्यारे प्लांट आए हुए थे आज ना, तो खूबसूरत भी लग रहे थे। कलर जो है ना वैसे भी आंखों को आपको पता है बहुत अच्छे लगते हैं।
और मुझे ना एलोवेरा का एलोवेरा जो है ना उसका भी चाहिए था प्लांट, लेकिन मुझे मिला नहीं कहीं से। काफ़ी देर से मैं जो है ना Markets में इस तरह ढूंढ रही हूँ। तो अगर किसी ने ख़रीदा है नेतो से या लिडल से या किसी और मार्केट से तो मुझे आप प्लीज़ ज़रूर बताएं। तो मैंने भी लेना था तो लेकिन मुझे काफ़ी देर से मैं ढूंढ रही हूँ लेकिन मुझे नहीं मिला अभी तक वो। ये देखें सामने गमले इतने खूबसूरत लग रहे थे ना ये। तो उसके बाद मैं आगे आ गई हूँ, ये फ्रोज़न सॉरी फ्रोज़न कह रही हूँ, ग्रीन पीस हैं। ये डिब्बों में आपको सारी चीज़ें मिल जाती हैं। आप ये है कि आसानी हो जाती थोड़ी बहुत इस तरह चीज़ें मिल जाएं, कॉर्न वगैरह या बॉयल जो हैं चिक पीस इस तरह। तो कभी आपको फ़ौरन अर्जेंट कोई चीज़ बनानी पड़े तो आप निकाल के ये यूज़ कर सकते हैं, कैन वाली चीज़ जो है। तो आपको पता है बच्चों वाले घर घरों में तो अक्सर इस तरह बच्चों के लिए कुछ ना कुछ बनाना हो तो फ़ौरन से इस तरह चीज़ हो आपके पास तो आप ना बना सकते हो, या कोई मेहमान आ रहा हो तो फ़ौरन से आप सारा काम जो है ना कर सकते हो। तो इस तरह की चीज़ें जो है ना घर में लाजमी होनी चाहिए, कभी भी आपको जो है ना ज़रूरत पड़ सकती है। तो आगे ये सारे इन्होंने ड्राई फ्रूट्स लगाए हैं, काजू हैं, बादाम, पिस्ते, सारा कुछ इधर लगा हुआ है इकट्ठा ही इन्होंने सेक्शन बनाए हुए हैं। और काफ़ी चीज़ें इधर नेतो में भी बहुत ज़्यादा जो है ना चीज़ें मिल जाती हैं, जैसे लिडल में मिल जाती हैं आपको। तो इधर बर्तन वगैरह भी मिल जाते हैं आपको, कुशन कवर हर चीज़ मिल जाती है आपको। इनके पास भी काफ़ी चीज़ें जो है ना अच्छी होती हैं। तो ये इन्होंने तकिए वगैरह भी थे इनके पास, मैंने लिए हुए, मैं ना आइकिया से लेके आई थी तो वो बड़े ज़बरदस्त हैं। वो आपके ना गर्दन के नीचे जो सपोर्ट मिलती है ना वो मेरे पास इस तरह की भी हैं, लेकिन अब वो ज़रा थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, लेकिन बहुत ही अच्छा है। तो मैं लेके आई थी उधर से ना, तो वो मैं यूज़ कर रही हूँ अभी, तो वो ठीक है बिल्कुल। तो दूसरा ये सीज़र सेट था, इस तरह का ना मैंने लिया था नेतो से पहले, वो थ्री का पैक था, ये इसमें फोर हैं। तो आप किचन में आपने सब्ज़ मिर्ची वगैरह काटनी है या धनिया वगैरह काटना है तो ये ना आप किचन में रख लें, अपने आराम से काटें, क्योंकि वैसे आप मिर्च वगैरह काटते हो ना तो वो हाथों को जैसे जलन सी होती है, तो फिर वो इससे काटे ना आप तो सही रहता है। ये प्लास्टिक के जूते वगैरह थे इधर और गमले वगैरह थे। ये ट्राईपोर्ट आई थिंक मैं देख रही थी तो मुझे समझ नहीं आ रही थी, ये छोटा सा स्टैंड है मेरा ख्याल है, मुझे कमेंट्स में आपने ज़रूर बताना है, क्योंकि मैंने तो अभी ये यूज़ नहीं किया, मेरे पास बड़ा वाला ट्राईपोर्ट मैं वो यूज़ करती हूँ। तो अब मैं मैं आ गई थी <laughs> पुडिंग एरिया में, जो मैंने मेन चीज़ लेनी थी, और तो मैंने कुछ ख़ास नहीं लेना था इधर से। तो अब मैं आज तो खैर पुडिंग नहीं बनाऊंगी जाके, क्योंकि आज तो मुझे इतने सारे काम करने अभी नज़र आ रहे हैं, कपड़े भी मैंने अभी प्रेस करने हैं जाके, उसके बाद फिर मैंने बच्चों के लिए लंच भी बनाना है।
क्योंकि लंच का होता है कि बच्चों के आने से पहले ना खाना जो है ना तैयार हो जाए ताकि बच्चे आराम से आके ना पहले खाना खाएं। उसके बाद फिर बच्चों ने अपना स्कूल का काम भी करना होता है और और भी बच्चों ने ज़ाहिर सी बात है उनकी टाइमिंग जो टाइम टेबल बने होते हैं उसके हिसाब से चलते हैं बच्चे, तो उनको खेलने के लिए भी थोड़ा सा टाइम जो चाहिए होता है। तो इधर सारी चीज़ें थी, पुडिंग थी और ईस्ट वगैरह जो भी आपने केक में डालनी है, ये पूरा सेक्शन इन्होंने बनाया, आपको हर चीज़ इधर से मिल जाती है। थोड़ा सा इधर इशू लैंग्वेज का ही होता है, बाकी ये सारी चीज़ें आप अगर गूगल में ट्रांसलेट कर लें तो फिर आपको ना पता चल जाता है। तो जो न्यू आई हैं सिस्टर मेरी, शुरू शुरू में जो है ना थोड़ी दिक्कत होती है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ना चीज़ों का पता भी चलता है, एक्सपीरियंस बंदे को ना हो ही जाता है। <laughs> जो जर्मन में है उनको तो अच्छा खासा हो जाता है, तो जर्मन जो है ना बड़ी ज़रा थोड़ी देर बाद ही समझ में आती है। खैर जिधर रहना है तो फिर उसी हिसाब से चलना है और कोशिश भी करनी चाहिए कि हमें लैंग्वेज जो है ना लाजमी आनी चाहिए, क्योंकि लैंग्वेज के बगैर तो हम ज़ीरो हैं ना इधर। किसी भी आप मुल्क में चले जाएं तो यही हाल है। तो खाना मैं अब बनाने लगी हूँ, घर में पहुँच गई हूँ, तो मैंने अब पुडिंग का क्या दिखाना था वो मैं ले आई हूँ और मैंने कुछ ख़ास नहीं लिया उधर से। तो मैंने चावल रखे साथ बॉयल होने के लिए और साथ मैंने ना मसर बनाने थे, तो मसर जो ना हो गए हैं रेडी और अब मैं तड़का इसका तैयार कर लूँगी। प्याज को ब्राउन किया, सफ़ेद ज़ीरा इसके अंदर डाल दूँगी सिंपल। चावल जो है ना साथ बॉयल हो रहे हैं और जो तड़का मैंने इसके अंदर डाल दिया है और थोड़ा सा मैं इसके अंदर गरम मसाला डाल दूँगी, सब्ज़ मिर्चें मैं डाल दूँगी एंड पे, क्योंकि अगर आप शुरू में डाल देते हो ना तो उसका कलर जो है ना ख़राब हो जाता है, तो वो बिल्कुल मिक्स हो जाती है उसके अंदर। तो इस तरह ना ये आप थोड़ी सी स्टीम में डालेंगे ना तो अगर आप खाएंगे भी ना तो बड़ा मज़ा आता है, रोटी के साथ खाएं या चावल के साथ खाएं। तो मसर का तो वैसे <laughs> जो कम्बिनेशन है ना वो चावलों के साथ ही है, तो चावल जो है ना बहुत ज़्यादा खाए जाते हैं, सच्ची चावलों से तो बिल्कुल भी परहेज़ नहीं होता। अगर आपको डॉक्टर भी मना करते रहे ना कि ना खाएं ना खाएं, तो हमने बाज़ नहीं आना, खाने ही खाने। तो चावल जो है ना डन हो गए हैं, मसर भी माशाल्लाह से रेडी हो गए हैं। ये देख लें जी हमारे खाने की फ़ाइनल लुक। तो मोस्ट वेलकम, आए मेरे साथ चावल और मसर इंजॉय करें। तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना और कमेंट्स करना बिल्कुल भी आपने नहीं भूलना। इंशाल्लाह मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।